हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं को 10, 100, 1000, 10000 इस प्रकार की संख्याओं से गुणा और भाग किस प्रकार किया जाता है। तो इस बात को समझने के लिए सबसे पहले हम एक उदाहरण ले लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पे हमने एक संख्या ले ली है, इसी में हम इसका गुणा और भाग करके देखेंगे और इस बात को समझेंगे। तो हम मान लेते हैं कि हमें इस संख्या में 10 का गुणा करना है तो इसका उत्तर हमारा आएगा, और अगर हम इस संख्या में 100 का गुणा करते हैं तो इसका उत्तर हमारा आएगा ये। ठीक है, अब आपको यहाँ पे एक बात ध्यान देनी है कि जब इसे हम 10 से गुणा करते हैं तो ये जो हमारा दशमलव है वो एक स्थान आगे बढ़ जाता है, या ये कहें कि एक अंक आगे चला जाता है। तो ये एक के बाद आ गया, क्योंकि ये एक से पहले था तो एक के बाद आ गया। और जब हम इसे 100 से गुणा करते हैं तो ये दो स्थान आगे बढ़ जाता है या दो अंक आगे बढ़ जाता है, एक और तीन के आगे चला आया यहाँ पे। ठीक है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम जब भी कभी दशमलव की संख्याओं को 10, 100, 1000, 10000 इस प्रकार की संख्याओं से गुणा करते हैं तो हमारा जो दशमलव होता है वो आगे चला जाता है। और वो कितना आगे जाएगा, जितने कि यहाँ पे हमारे पास जीरो होंगे। अगर हमारे यहाँ पे एक जीरो होगा तो वो एक स्थान आगे चला जाएगा, अभी आपने देखा। और अगर वो दो जीरो होंगे तो दो स्थान। अगर इसी तरीके से 1000 हम लेते तो 1000 में तीन जीरो तो वो तीन आगे चला जाता। तो ऐसे में हमारा उत्तर क्या होता, यहाँ पे हमने इसे 1000 से गुणा किया है तो ये 1 2 3 यहाँ पे चला जाएगा, तो यहाँ पे ये पहुँच गया। लेकिन इसके बाद तो कोई भी संख्या नहीं है तो यहाँ पे हम जीरो लगा देंगे। तो इसका मतलब क्या होता है कि ये ये चीज़ है 26,132। अब इसी तरीके से मान लेते हैं कि अब इसी संख्या में हमें इन सब का भाग करना है। तो जब हम इसे 10 से भाग करेंगे तो ये जो दशमलव है वो पीछे चला जाएगा, और कितना पीछे जाएगा, एक अंक पीछे चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक जीरो है। अगर 100 से भाग करते तो दो अंक, और 1000 से भाग करते तो तीन अंक, इस तरीके से पीछे चला जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे आगे चला जाता है वैसे यहाँ पे पीछे चला जाता है। तो ये हमारा उत्तर कितना आएगा, ये आएगा। ठीक है, दो दशमलव छः एक तीन दो। और आपको ध्यान देना है कि दशमलव की बाद की संख्याओं को हम हमेशा एक एक करके पढ़ते हैं। ठीक है, इसी तरीके से इसी तरीके से अगर हम इसे 100 से भाग करते हैं तो ये दो अंक पीछे चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो जीरो हैं तो एक और दो, दो से पहले पहुँच जाएगा ये। तो दो से पहले छः एक तीन दो, और इसके आगे कुछ भी नहीं है तो जीरो लगा देंगे। तो ये हमारा उत्तर है। अब जो मैं आपको बात बताऊंगा उस पर आपको ध्यान देना है। अब देखिए, इसे हम 1000 से भाग करेंगे तो ये कितने पीछे जाना चाहिए, तीन। लेकिन यहाँ पे तो हमारे पास तीन अंक है ही नहीं, एक दो और तीसरा कोई अंक नहीं है। तो देखिए, इसके आगे हम जीरो तो लगा ही सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जीरो लगा देंगे, क्योंकि किसी भी संख्या के आगे अगर हम जीरो लगाते हैं तो उससे उसके मान में कोई अंतर नहीं आता, तो हम एक जीरो लगा सकते हैं। तो अब ये पीछे चला जाएगा कितना, तीन। तो एक दो तीन, और यहाँ पे आ जाएगा तो point zero two six वन थ्री टू, और इसके आगे हम क्या लगा देंगे, जीरो, मैंने आपको पहले ही बताया था, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर है। अब आप एक बात ध्यान दीजिए, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास संख्या नहीं थी तो यहाँ पे हमने जीरो लगा दिया, उसी तरीके से यहाँ पे भी तो हमारे साथ ऐसा हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास छब्बीस दशमलव एक तीन दो है और इसे हमें दस हज़ार से गुणा करना है, तो नियम के अनुसार ये चार अंक आगे बढ़ जाना चाहिए। तो एक, दो, तीन और चौथा अंक, लेकिन चौथा अंक तो यहाँ पे है ही नहीं, तो फिर तब हम कैसे करेंगे? तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि यहाँ पे भी हम जीरो लगा देंगे। देखिए जैसे कि हम कभी किसी संख्या के आगे एक, दो, तीन इसके आगे जीरो लगा देते हैं तो मान में कोई भी अंतर नहीं आता। उसी तरीके से अगर हमारे पास दशमलव की संख्या है कोई भी, जैसे मान लेते हैं कि दो दशमलव छः, तो इसके पीछे अगर हम यहाँ पे जीरो लगा देते हैं तो इससे इसके मान में कोई अंतर नहीं आएगा। दशमलव के बाद अगर संख्या है और संख्या के बाद अगर हम जीरो लगाते हैं तो उसके मान में कोई अंतर नहीं आता। लेकिन अगर हमारे पास दशमलव के बाद संख्या है उससे पहले अगर हम जीरो लगाना चाहें, जैसे कि यहाँ पे, तो यहाँ पे हम जीरो नहीं लगा सकते, लेकिन इसके बाद लगा सकते हैं, ठीक है। और मान लीजिए कि हमारे पास दो अंक हैं दशमलव के बाद और इनके बीच में अगर हम जीरो लगाना चाहें तो भी नहीं लगा सकते, यहाँ पे हम लगा सकते हैं, ठीक। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमेशा अगर दशमलव है, दशमलव के बाद संख्या है, संख्या के बाद ही लगा सकते हैं आप जीरो, तभी उसके मान में कोई अंतर नहीं आएगा, उससे पहले या बीच में नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे भी हम वही काम करेंगे, यहाँ पे हमें चार अंकों की आवश्यकता है तो हम क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा देंगे। तो एक, दो, तीन, चार जीरो थे यहाँ पे, तो अब ये चार अंक आगे जा सकता है, एक, दो, तीन और चार, तो छब्बीस, और उसके बाद दशमलव के बाद वाले अंक उतार देंगे हम, और दशमलव और जीरो। और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि यही वाला, ठीक है, मतलब दो लाख इकसठ हज़ार तीन सौ बीस। इसी तरीके से अगर मान लीजिए कोई बड़ा नंबर रहेगा, जैसे कि एक लाख, दस लाख, एक करोड़, तो इसी तरीके से हम जीरो बढ़ा बढ़ा के अगर भाग करना रहेगा तो पीछे चले जाएंगे और अगर गुणा करना रहेगा तो आगे चले जाएंगे। आपको ध्यान देना है कि गुणा करते समय हम आगे जाते हैं, भाग करते समय हम पीछे जाते हैं, ये आपको ध्यान देना है। अब इसके बाद मान लेते हैं कि हमारे पास कोई संख्या है जिसमें कि दशमलव नहीं है, तीन सौ छब्बीस ले लिया हमने यहाँ पे, ठीक है, और इसको हमें दस, सौ इस प्रकार की संख्याओं से गुणा करना है। तो देखिए, तो उसमें क्या होता है, आप क्या करिए, तीन सौ छब्बीस है तो एक जो है इसकी जगह लिख दीजिए, मतलब तीन सौ छब्बीस को एक की जगह उतार दीजिए, तीन सौ छब्बीस, और पीछे का जो जीरो है वो आ जाएगा। इस तरीके से अगर हम इसे सौ से गुणा करें तो फिर से तीन सौ छब्बीस को एक की जगह उतार देंगे और पीछे के दो जीरो। अगर हम इसे अब थोड़ा बड़ा नंबर लेते हैं, दस हज़ार से गुणा करना है तो तीन सौ छब्बीस और पीछे के चार जीरो, ठीक है। आपको डायरेक्ट गुणा करने की आवश्यकता नहीं है, ये ट्रिक्स से ही हो जाता है। और ये वीडियो भी मैंने इसीलिए बनाई है ताकि आपको ये बिल्कुल ये सारी ट्रिक्स अच्छे से समझ में आ जाए। इसके बाद देखिए, मान लेते हैं कि हमें इसी नंबर को अब इन सबसे भाग करना है, तो फिर हम क्या करेंगे, देखिए अब यहाँ पे दशमलव तो है नहीं कि हम उसे पीछे ले जाएं, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पे भी दशमलव होता है हमारे पास। मैंने आपको पीछे क्या बताया था, जब हमारे पास पीछे एक ऐसा आया था कि कुछ नंबर था और दशमलव जीरो था, तो मैंने क्या कहा था कि ये जो नंबर है अब ये यही हो जाएगा, मैंने पीछे बताया था आपको। उसी तरीके से जैसे मान लीजिए हमारे पास ये वाला है, तो यहाँ पे हमारे पास दशमलव जीरो होता है। जो हम नंबर पढ़ते हैं एक दो तीन चार, ये जो गिनतियाँ हमने पढ़ी होती हैं इन सब में दशमलव होता है, one point zero, two point zero, three point zero, इस प्रकार से सब में दशमलव होता है। लेकिन हम उसको अपनी आवश्यकता अनुसार उपयोग में लाते हैं, जब हमें ज़रूरत होती है तो हम उसका उपयोग करते हैं, जब नहीं होती तो नहीं करते, ठीक है। तो अब हमने जान लिया कि इसमें दशमलव है तीन सौ छब्बीस दशमलव शून्य, और हमें भाग करना है तो हमारा जो दशमलव है कहाँ जाएगा, पीछे की ओर, ठीक है। गुणे में आगे की ओर जाता है और भाग में पीछे की ओर जाता है। तो कितना पीछे जाएगा ये, जितने जीरो होंगे हमारे पास, तो यहाँ पे दस है तो एक जीरो तो एक बार पीछे जाएगा, बत्तीस दशमलव छः शून्य। तरीके से अगर हम इसे एक हज़ार से अगर भाग करते हैं तो, तो हमारे पास दशमलव यहाँ पे है तो ये तीन पीछे चला जाएगा, तो एक दो तीन मतलब तीन से पहले, तो जीरो दशमलव तीन दो छः। इसी तरीके से अगर मान लीजिए कि इसी संख्या को हमने अब एक लाख से भाग दिया, तो फिर यहाँ कितने हैं पाँच, तो एक दो तीन और दो अंक और होने चाहिए हमारे पास, नहीं है तो हम शून्य लगा सकते हैं, तो दो लगा दिए हमने शून्य, एक दो तीन चार पाँच, मतलब इससे पहले, तो दो शून्य तीन सौ छब्बीस, इससे पहले दशमलव और जीरो, ठीक है, तो जीरो दशमलव zero zero three two six. और आपको ये भी ध्यान देना है कि दशमलव के बाद के अंकों को हम एक एक करके पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिलती रहे। Thank you.